हमारी कोचिंग स्टाफ का जो टेन्योर है वो खत्म हुआ है। आई थिंक जाते जाते एक बढ़िया गिफ्ट उन्होंने प्लेयर टीम्स टीम को दिया है। आई थिंक टीम ने बढ़िया गिफ्ट उनको दिया है, सबने एक दूसरे को गिफ्ट दिया है।
टीम ने दी, टीम ने, कप्तान और टीम ने, आई थिंक कप्तान और टीम ने दिया है बहुत बढ़िया गिफ्ट Rahul Dravid और उनके सपोर्ट स्टाफ को, जो वेल डिजर्व है। और मैं कहूँगा सिलेक्टरों को, जो सिलेक्टरों के साथ साथ जो स्टाफ को भी जो बोनस मिले वो भी उतना ही मिलना चाहिए जितना हमारे प्लेयरों को मिलता है, क्योंकि वो भी उतने ही हिस्सेदार हैं इस ट्रॉफी के जितने शायद हमारे प्लेयर, क्योंकि प्लेयर को एनुअली कॉन्ट्रैक्ट मिलता है, प्लेयर को बोनसेस मिलते हैं, तो वो काम हमारे कोचिंग स्टाफ और सिलेक्टर्स को भी मिलना चाहिए।
जी। जी। एक आई थिंक इंपॉर्टेंट चीज और है, कोच और कैप्टन की जो साझेदारी होती है, की जो जोड़ी होती है, स्ट्रैटेजी तो छोड़िए, टेम्परामेंटली भी थोड़ी सिमिलर होनी चाहिए, इसीलिए एक दूसरे के साथ, नहीं तो वो दो तलवारें एक मैन में हो जाए तो फिर बड़ी प्रॉब्लम हो जाती
वो चीज़ हो जाती है ना कि आप जब आप बड़े मैचेस खेलते हैं तो आपको वो काम माइंड की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ पे ऐसा कोई ज़रूरत ऐसे हबड़ा दबड़ी ना मचे, वो वो बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये टी ट्वेंटी cricket में आपको कई बार वो पैनिक बटन दबते हुए नज़र आते हैं, तो वहाँ पे उस टाइम पे ड्रेसिंग रूम में आपको वो दिखाना बहुत ज़रूरी है कि आप कंट्रोल में भले ना भी हो तो उसके तो मास्टर है Rahul Dravid और Rohit Sharma भी उसी तरह से टीम चलाते हैं और दोनों ने बहुत अच्छे से काम किया, अच्छे तरीके से प्लानिंग करी, एक दूसरे की सोच को समझा कि कहाँ लेके जाना है टीम को, और दोनों ने you know हाथ से हाथ मिलाया और यहाँ पे भारत के लिए जो एक एक्चुअली चीज़ की ज़रूरत थी, क्योंकि ये डिजर्विंग प्लेयर्स हैं, जितने जितनी क्वालिटी है कि कहीं ना कहीं वो आईसीसी ट्रॉफी आए और वो आई इस बार।
है। जी।
आई थिंक मुझे लगता है Rohit Sharma को बात करनी चाहिए Rahul Dravid से, मना लेना चाहिए एक और टेन्योर क्या है, दो ही World Cup तो है अभी बाकी। <laughs> नेवर नो, Rahul Dravid ने कहा जरूर है कि ये मैं इसके बाद शायद नहीं करूंगा, हाँ। लेकिन गैरी कर्स्टन ने भी 2011 World Cup के बाद नहीं की थी और हमने बहुत कोशिश की थी उन्हें मनाने की, तो शायद बीसीसीआई या Rohit Sharma बात कर सकते हैं, इन्हें वापस आ सकते हैं। रिटायरमेंट बहुत प्लेयर वापस लेते हैं तो कोच भी ले सकते हैं, क्यों नहीं।
सही बात है, ले सकते हैं। और हमने देखे दो दो स्टिंट, रवि शास्त्री वापस आए थे एक और स्टिंट करने के लिए,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अगर आपकी स्पोर्ट्स स्टाफ ने, आपके कोच और कैप्टन ने जिताया है तो क्या है, अभी अब तो हर साल एक ट्रॉफी आती है ना, तो अगले साल, इस साल चैंपियंस ट्रॉफी होएगी अगले साल,
चैंपियंस है फरवरी में,
अभी होगी
बस उसके बाद फिर फिर T twenty world cup,
फिर उसके बाद T twenty world cup होगा 26 में, फिर 27 में फिर ओडीआई वाला आएगा।
ओडीआई वाला World Cup.
फिर वर्ल्ड कप, तो ज़्यादा समय नहीं है। हाँ बीच में ब्रेक लेते रहें, बट अगर जोड़ी ने काम किया है ऐसा तो फिर क्यों नहीं।